हाँ जी, तो मैंने आपसे पूछा कि ACCA skills for jobs के ऊपर आपको वीडियो चाहिए क्या, और आपने कहा सो here I am. और चलो बात करते हैं top five skills for ACCA। Welcome to Career Tuesdays on the move. यहाँ पर हम करियर और मोटिवेशन से रिलेटेड अनबायस्ड वीडियोस बनाते हैं। Welcome back. CA कर लो लाइफ बन जाएगी, ACCA कर लो लाइफ बन जाएगी, यूपीएससी कर लो लाइफ बन जाएगी, हैं? बन जाएगी लाइफ। अच्छा एक बात बताओ मेरे को कि खाने पीने के लिए हम जाते हैं तो नुक्स नहीं निकालते हैं, ये अच्छा है, ये नमक कम है, ये चटनी होती तो अच्छा होता, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, हैं? घर पे मैगी चाय नहीं बनती हमसे, मगर नुक्स हमको सौ निकालने। देखो मेरा पॉइंट ये है कि किसी चीज़ के बारे में नॉलेज यानी कि ज्ञान होना एक अलग बात है और उसका एप्लीकेशन एक अलग बात है। एक ACCA fresher को कम salary मिलती है और एक एक्सपीरियंस्ड ACCA प्रोफेशनल को ज़्यादा salary मिलती है। क्या कारण है? Skill is the difference, right? अब स्किल या तो एक्सपीरियंस से आएगा या तो फिर आप स्किल को अलग से सीख सकते हैं, और ये एक विन विन सिचुएशन हो जाती है आपके लिए भी और उस कंपनी के लिए भी जिसके अंदर आप जॉब करने के लिए जा रहे हैं। आपको जॉब जल्दी मिलने की पॉसिबिलिटी होती है और अच्छी salary पे मिलने की पॉसिबिलिटी भी होती है। तो आइए बात करते हैं बिना किसी देरी के टॉप फाइव स्किल्स में पहला स्किल, और वो है कम्युनिकेशन स्किल। अभी आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कौन सा सर वो स्पोकन इंग्लिश वाला, स्पोकन इंग्लिश? नहीं नहीं मेरे भाई सुनो, देखो ऐसा है, लैंग्वेज कोई भी हो, हिंदी हो, इंग्लिश हो, मराठी हो, मलयालम हो, तेलुगु हो, कोई भी भाषा हो, आपको अपना पॉइंट कॉन्फिडेंस से और बहुत ही कम शब्दों में कहने का आ, स्किल आना चाहिए। अगर आप ऐसा कर सकते हैं तो आपके कम्युनिकेशन स्किल्स अच्छे हैं ऐसा माना जाएगा। मगर कहना आसान होता है, करना मुश्किल होता है। देखिए एज अ प्रोफेशनल आपको ईमेल लिखना होता है, यानी कि रिटन कम्युनिकेशन स्किल्स आपके अच्छे होने चाहिए। सीनियर्स से आपको बात करनी पड़ सकती है, क्लाइंट से बात करनी पड़ सकती है, और थैंकफुली ये एक ऐसा स्किल है जो आप सीख सकते हो और कई सारे लोग हैं या कोर्सेज हैं जिसके अंदर ये communication skills as a professional आपको सिखाए जाते हैं, और थोड़ी प्रैक्टिस के साथ आप इस स्किल के अंदर महारत हासिल कर सकते हैं। मेरे हिसाब से कम्युनिकेशन स्किल्स अगर आपके बिलो एवरेज भी हैं तो भी दो महीने से ज़्यादा का प्रैक्टिस आपको नहीं लगेगा in order to make sure that your communication skills are better. और ये कम्युनिकेशन स्किल्स बेटर होना बहुत ज़रूरी है अगर आप एज ए फ्रेशर अपने पहले जॉब के लिए जाते हैं तो। आइए बात करते हैं स्किल नंबर टू की, which is the presentation skills. अब आप सोच रहे होगे सर पावर पॉइंट ना, पावर पॉइंट नहीं, देखो सुनो, ऐसा होता है कि सिर्फ अच्छा काम करने से बात नहीं बनती, हमने क्या काम किया है उसे एक इफ़ेक्टिव तरीके से कम्युनिकेट करना, अपने सीनियर्स को बताना, ये भी ज़रूरी होता है। सो प्रेजेंटेशन, हाँ पावर पॉइंट एक अच्छा टूल है प्रेजेंटेशन के लिए और वो सीखना भी चाहिए आपको, बट सिर्फ प्रेजेंटेशन टूल से बात नहीं होती, राइट। आपको कई बार अपने काम को वर्बली कम्युनिकेट करना होता है, राइट, या फिर आपको अपने काम को प्रेजेंट करना है और तब आपके पास कोई प्रोजेक्टर नहीं है, प्रेजेंटेशन टूल नहीं है, तो क्या करोगे, राइट। मैंने अपने पिछले जॉब में एक बहुत ही हाई पोजीशन के डायरेक्टर लेवल के पर्सन को एक प्रेजेंटेशन दी थी। तब कोई प्रेजेंटेशन टूल रूम के अंदर नहीं था, तो मैंने व्हाइट बोर्ड देखा और वहीं पे प्रेजेंटेशन दे डाली, and I was able to communicate what I wanted to communicate in a very effective manner. तो मेरा पॉइंट ये है कि भैया सिर्फ एक सॉफ्टवेयर की नॉलेज होने से बात नहीं होती, आपको अपना पॉइंट कैसे रखना है एक प्रेजेंटेशन के अंदर ये भी आपको अच्छे से आना चाहिए। तो सॉफ्टवेयर ऐसी चीज़ है जो आप अपनी ACCA की या CA की या CPA की पढ़ाई करते करते भी सीख सकते हैं, बट अपने पॉइंट को इफेक्टिवली कैसे कम्युनिकेट करना है इसके लिए आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस लगती है। चलिए जी, अब आते हैं हमारे स्किल नंबर थ्री की तरफ, विच इज़ नेटवर्किंग स्किल्स. अब ये मैं ऐसा मानता हूँ this is one of the most crucial skills, ठीक है। जितने भी स्किल्स अभी तक हमने बात करें और अभी हम बात करने भी वाले हैं, उससे भी ज़्यादा ज़रूरी नेटवर्किंग स्किल मुझे लगता है, ठीक है। तो इसके बारे में बात करें इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अभी तक अगर इस चैनल को नहीं किया है Subscribe तो प्लीज़ Subscribe कर लें, ठीक है जी। चलिए जी, नेटवर्किंग स्किल्स की बात करते हैं। अब कुछ लोग बोल रहे होंगे सर ये क्या है, क्या नेटवर्किंग क्या? देखो ऐसा है कि जॉब लगने से पहले आपका एक स्ट्रॉन्ग प्रोफेशनल नेटवर्क होना ज़रूरी है, राइट। ये 99% लोग जो हैं इसके ऊपर काम नहीं करते हैं, ठीक है, आ, और बहुत ही कम लोग इसके ऊपर काम कर पाते हैं। और जो लोग काम नहीं कर पाते उनको इसकी इंपॉर्टेंस रियलाइज़ होती है जब वो CA या ACCA या CPA बन चुके होते हैं, फिर उन्हें लगता है अरे नेटवर्क तो हमने बनाया ही नहीं, और उनको अपने पहले जॉब को ढूँढने में बहुत ज़्यादा मेहनत करनी पड़ती है। जबकि ऐसे लोग जिन्होंने अपना स्ट्रॉन्ग नेटवर्क बना रखा है उन्हें जॉब ढूँढने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। नेटवर्किंग का एक बहुत अच्छा टूल है LinkedIn, और LinkedIn अभी बहुत ऑर्गेनिक है और यहाँ पर आप नेटवर्किंग करते हैं तो बहुत तेज़ी से आपका नेटवर्क बढ़ता है। बट उसका भी एक तरीका है, ऐसा नहीं कि जिसको देखो कनेक्शन रिक्वेस्ट भेज दें हम। देखिए, हमें नंबर ऑफ़ कनेक्शंस या नंबर ऑफ़ फॉलोअर्स से फ़र्क नहीं पड़ता है, फ़र्क पड़ता है कि आपके इस नेटवर्क की क्वालिटी क्या है, राइट। क्या सच में आप ऐसे लोगों से कनेक्टेड हैं जो आपकी मदद करेंगे या फिर आप उनकी मदद करेंगे।
नेटवर्क आपको बनाना है भले LinkedIn पे या फिर जॉब करते समय अपने कलीग्स के साथ एक अच्छी दोस्ती मेंटेन करनी है, प्रिंसिपल्स यहाँ पर सेम होते हैं। आप किसी भी ग्रुप में जाएं, आप कहीं भी अपना अच्छा नेटवर्क बनाना चाहते हैं तो नंबर वन, आपको कुछ एडिशनल वैल्यू उस नेटवर्क में लेकर के आनी है। LinkedIn में वो वैल्यू आप कंटेंट क्रिएशन के थ्रू ला सकते हैं। और दूसरी बात, आपको करना होता है रेगुलर इंटरेक्शन लोगों के साथ। अगर आप इंटरेक्शन बनाए रखते हैं, बातचीत करते रहते हैं, LinkedIn पे हो या फेस टू फेस, आपका एक स्ट्रॉन्ग नेटवर्क बन जाता है। मेरे हिसाब से एक स्ट्रॉन्ग नेटवर्क बनाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है कंटेंट क्रिएशन। सिर्फ कनेक्शन रिक्वेस्ट ना भेजो, सिर्फ दूसरों के कंटेंट पे कमेंट ना करो, खुद भी कंटेंट बनाओ। हम ऑलरेडी एक सीरीज़ बना चुके हैं जिसके अंदर LinkedIn की प्रोफाइल आपको कैसे बनानी है और एक बेसिक्स ऑफ नेटवर्किंग्स की हमने बात कर रखी है। लिंक मैं उसका डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। आ, एक और सीरीज़ हम बनाने वाले हैं जिसके अंदर कंटेंट क्रिएशन के थ्रू आप कैसे स्ट्रॉन्ग नेटवर्क बना सकते हो, ऐसा मैं सीरीज़ बनाने का सोच रहा हूँ। अगर आप चाहते हैं कि मैं ये सीरीज़ बनाऊं तो प्लीज़ कमेंट के अंदर मुझे लिख करके बता दें नेटवर्क ऑन LinkedIn सीरीज़। ऐसा कमेंट में आप लिख देंगे तो मैं समझ जाऊंगा कि भाई आप इसके ऊपर एक वीडियो चाहते हैं। फटाफट से आते हैं skill number four, which is data analytics. अब ये स्किल जो है CA, ACCA, CPA भैया सबके लिए रेलेवेंट है। आज के टाइम में आप किसी भी अच्छी बड़ी कंपनी में जाते हैं तो आप बहुत सारा डेटा के साथ डील कर रहे होंगे। ये डेटा को आपको एनालाइज करना होता है या फिर डेटा को एक्सट्रैक्ट करना होता है या फिर इसे टैबुलर मैनर में या विजुअल प्रेजेंटेशन आपको देनी होती है, और ये सारा कुछ Data Analytics के अंदर आता है। सो, आपको सॉफ्टवेयर्स की नॉलेज होनी चाहिए जैसे कि ऑल्ट्रिक्स या टैबल्यू, प्रोग्रामिंग नॉलेज जैसे कि एसक्यूएल और पाइथन, है ना। ये चीज़ें आपको एटलीस्ट इंटरमीडिएट लेवल पर आनी चाहिए। इसके अंदर फ्री रिसोर्सेज भी अवेलेबल होते हैं जैसे आप इंटरमीडिएट लेवल की नॉलेज पा सकते हैं। एम्प्लॉयर यूजुअली आपसे सर्टिफिकेशन नहीं मांगता है, बट अगर आप थोड़ा सा श्योर होना चाहते हैं तो आप सर्टिफिकेशन भी कर सकते हैं। मैं ऑलरेडी Data Analytics के ऊपर एक सीरीज़ बना चुका हूँ जिसका लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। आप देख सकते हैं कि Data Analytics में स्ट्रॉन्ग बनने के लिए आपको क्या-क्या चीज़ें करनी है, और वहाँ ये भी देख सकते हैं कि फ्री में कौन-कौन से रिसोर्सेज आपके लिए Data Analytics के लिए अवेलेबल हैं। और एक वीडियो उस पर भी बनाई थी कि आपको Data Analytics के पेड कोर्सेज कब लेने चाहिए। अब वो दिन जा चुके जब आपको सिर्फ एक्सेल और वर्ड आता था तो काम बन जाता था। अब उससे काम नहीं बनेगा। एक्सेल के अंदर बहुत ही कम डेटा आप एनालाइज कर सकते हैं, उसकी काफ़ी लिमिटेशंस होती हैं और बड़े-बड़े सॉफ्टवेयर्स अब आपको इस्तेमाल करने पड़ते हैं। You should have knowledge of that. और अगर आपको इन सॉफ्टवेयर्स की ऑलरेडी नॉलेज होती है तो एम्प्लॉयर बड़ा खुश हो जाता है, वो कहता है ये तो यार पका पकाया हमको फ्रूट मिल गया, ठीक है ना। तो एम्प्लॉयर्स इसको बहुत वैल्यू करते हैं। अगर Data Analytics आपका इंटरमीडिएट लेवल का, एडवांस लेवल का करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इंटरमीडिएट लेवल का भी है तो they will value this skill. देखिए, मैं ना प्रेजेंटेशन वगैरह में काफ़ी अच्छा हुआ करता था, अभी भी हूँ <laughs> I hope. तो what used to happen is कि मेरी पिछली कंपनी के अंदर प्रेजेंटेशन में बहुत कम लोग अच्छे थे और उन्हें जब प्रेजेंटेशन बनानी होती थी तो मुझसे बात करते थे and I used to help them out. और ये एक कारण था जिसकी वजह से मुझे वहाँ पर you know promotion वगैरह मिल रहे थे। तो बहुत अच्छा स्किल है, uh, काम की चीज़ है, इसके ऊपर ध्यान देना है। अब स्किल नंबर फाइव की बात करते हैं, ठीक है। स्किल नंबर फाइव ये बड़ा इंपॉर्टेंट है और इसके बारे में कई सारे स्टूडेंट्स को पता होता है बट उनके पास समय नहीं होता और कई सारे स्टूडेंट्स जो हैं अननोइंगली स्किल के ऊपर काम कर भी रहे होते हैं, ठीक है। तो आज क्लियर कर देते हैं। Skill number five is business acumen and awareness. देखिए, आप कहीं भी जाते हैं काम करने के लिए, भले ही वो ऑडिटिंग की प्रोफाइल हो, अकाउंटिंग की प्रोफाइल हो, ठीक है, एक बिजनेस एक्यूमेन यानी कि एक बिजनेस कैसे चलता है, बिजनेस मॉडल क्या होता है, ये कुछ बेसिक्स बिजनेस के बारे में आपको पता होने चाहिए। आपको ये पता होना चाहिए कि मैक्रो इकोनॉमिक सिचुएशन क्या चल रही है, आपको ये पता होना चाहिए कि हमारी इकोनॉमी कैसी चल रही है। ये कुछ बेसिक अवेयरनेस जो है एम्प्लॉयर आपसे एक्सपेक्ट करके चलता है, यानी कि सिर्फ किताबी ज्ञान से बात नहीं बनती, रियल लाइफ में वो चीज़ें कैसे अप्लाई हो रही हैं और कौन-कौन से फैक्टर्स एक बिजनेस को अफेक्ट करते हैं, ये जानना भी आपके लिए बेहद ज़रूरी है। एक और ख़ास बात, अगर आप इस स्किल के ऊपर काम करते हैं ना, तो इससे आपका कम्युनिकेशन भी बहुत अच्छा हो जाता है, क्योंकि जब आप एक सर्टन ग्रुप में होते हैं और आपको अवेयरनेस ज़्यादा होती है तो आपके पास बात करने को कई सारे टॉपिक्स होते हैं। You become, you automatically become a very interesting person to talk to. And believe me, ये स्किल ना अब एक बेसिक हो गया, मतलब एम्प्लॉयर एक्सपेक्ट करता है कि यार बिजनेस एक्यूमेन तो हो गई, और इसे डेवलप करना भी बहुत फन है, बड़ा मज़ा आता है। भाई अब तो यूट्यूब पे फाइनेंस को लेकर के इतना कंटेंट है, राइट, फाइनेंस पब्लिकेशंस हैं जो आप पढ़ सकते हैं, आप समझ सकते हैं कि मैक्रो इकोनॉमिक सिचुएशन वगैरह क्या चल रही है। एक बहुत ही फन सीरीज़ है शार्क टैंक, वो भी आप देख सकते हैं और उसके अंदर भी समझ सकते हैं, वो भी आपके स्किल को डेवलप करने में हेल्प करता है। यानी कि काफ़ी सारा कंटेंट ऑलरेडी अवेलेबल है। सो बेसिकली स्किल को डेवलप करना फ्री है और आप पढ़ाई के साथ साथ कोशिश करें इस स्किल को डेवलप करने की, इंटरेस्ट डेवलप करने की, लगातार कंटेंट देखने की इस चीज़ से रिलेटेड। चल जी आते हैं फाइनल वर्डिक्ट पे। देखें तो स्किल्स इंपॉर्टेंट हैं। मैंने लिटरली देखा है चार्टर्ड अकाउंटेंट्स को, सी पी एस को, ए सी सी एस को बहुत कम सैलरी लेते हुए। क्यों? क्योंकि उनका स्किल सेट अच्छा नहीं है। और बहुत ज़्यादा सैलरी लेते हुए देखा है, क्यों? क्योंकि उनका स्किल सेट अच्छा था और उन्होंने स्किल्स के ऊपर काम किया था। अब सर ये पांच ही स्किल्स पे हमको काम करना है क्या? अरे नहीं यार, मैं और भी स्किल्स के बारे में आप लोगों से बात करना चाहता हूँ। Really there is there is more, yes. और अगर आप चाहते हैं इस स्किल वाली वीडियो का सेकंड पार्ट आपको देखने के लिए मिले तो कमेंट सेक्शन के अंदर ये लिखें ACCA skills for job part two, है ना, तो मैं पार्ट टू के ऊपर ही काम करना शुरू कर दूंगा। So there are more skills which I want you to work on right away, ठीक है जी, क्योंकि जितना आप तैयार होंगे जॉब ढूँढने से पहले उतना ही जल्दी और उतने ही अच्छे पैकेज पर उनको जॉब मिलेगा। कितना सिंपल लॉजिक है, इसमें ज़्यादा कुछ सोचने वाली बात तो है नहीं। और मैंने किसी भी स्किल में आपको इतनी ज़्यादा मेहनत या बहुत ज़्यादा पैसे खर्च करने के लिए भी नहीं बोला। स्किल ऐसी चीज़ है जिसे सीखने में या तो फ्री में या तो बहुत कम पैसे में आप काम कर सकते हैं, ठीक है। और उसके लिए मैंने आपको क्या-क्या सोर्सेज लगेंगे ये भी बता दिया है, ठीक है जी। I hope this video helps. मैं यानी कि CA Gaurav Sabharwal आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में, और कुछ पूछना हो कमेंट सेक्शन है। I'll see you in the next video.